हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। दोस्तों आज हम बात करेंगे 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन के ऊपर जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो आज का हम लोग का जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है CDP का, यानी कि चाइल्ड पेडागॉजी का 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके पेपर वन जनवरी दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम में आए हुए हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो में बने रहे और वीडियो को अंत तक देखें, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। तो चल चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन के ऊपर। आज का जो हम लोग का पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है, विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? सभी के लिए मानकीकृत आकलनों का इस्तेमाल करना चाहिए, ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत करे, विविधता संबंधी मुद्दों पर बातचीत टालनी चाहिए, विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए। इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए, यानी कि विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए, यानी कि इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा कर, लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर, समस्याओं के हल हेतु अटल परीक्षा या प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर। इसका आंसर आपका क्या होगा? इसका आंसर आपका ए नंबर करेक्ट होगा, समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर। समस्या समाधान क्षमताओं को क्या क्या किया जा सकता है? सुसाध्य किया जा सकता है। यानी कि क्वेश्चन नंबर जो टू है उसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का क्वेश्चन नंबर थ्री, अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? कोई बच्चा अगर अधिगम कर रहा है, उसको परेशानी हो रही है, तो क्या एक टीचर के रूप में क्या नहीं करना चाहिए? व्यक्तिगत शैक्षणिक योजना बनाना, शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग, दृश्य श्रव्य सामग्रियों का इस्तेमाल, संरचनात्मक शिक्षाशास्त्रीय उपागमों का इस्तेमाल। इसका आंसर क्या होगा आपका? Option number B B correct होगा इसका। शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए एक शिक्षक के रूप में जब बच्चा क्या हो पढ़ते समय कठिनाइयों की या परेशानी से जूझ रहा हो तो। यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री इसका आंसर क्या होगा आपका? बी नंबर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? पहला ऑप्शन है अति सक्रियता, असतर्कता, कम परिज्ञानता या बोधगम्यता, और लास्ट ऑप्शन है इसका अपसारी चिंतन। आपका जो होगा इसका आंसर क्या होगा? डी करेक्ट होगा। सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? अपसारी चिंतन।
यानी कि फोर जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? क्वेश्चन नंबर जो फाइव है आपका क्या है? निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? पहला ऑप्शन है बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, अनुकरण, नकल करना, नकल और दोहराना, विषय वस्तु को यत्रवत याद करना, और आपका लास्ट ऑप्शन है संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना। इसका आंसर आपका क्या होगा? इसका आंसर आपका डी करेक्ट होगा, संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक अध्यापक को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए क्योंकि, क्वेश्चन है कि एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए क्योंकि, पहला ऑप्शन है इसके आधार पर वह ज़्यादा त्रुटियां करने वाले छात्रों को दूसरे छात्रों से अलग कर सकती है, अधिगम केवल त्रुटियों के शोधन पर निर्भर है, इसके आधार पर वह दंड की मात्रा निर्धारित कर सकती है, त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। इसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट होगा, त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? यानी कि जो लर्निंग का जो मोटिवेशन अगर हम लोग के अंदर आता है तो उसको कैसे हम लोग कायम रख सकते हैं। पहला ऑप्शन है बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप देकर, यत्रवत याद करने पर जोर देकर, बच्चों को दंड देकर, प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर ही हम किसी भी बच्चे के अंदर क्या अधिगम की अभिप्रेरणा को क्या कर सकते हैं, कायम रख सकते हैं। यानी क्वेश्चन नंबर जो सेवन आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, शर्मिंदगी। पहला ऑप्शन है बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत प्रभावशाली है, भाव को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में बारंबार बारंबार पैदा करना चाहिए, संज्ञान से कोई संबंध नहीं है, संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। शर्मिंदगी का क्या प्रभाव पड़ सकता है कि स्टूडेंट के ऊपर? तो इसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। यानी क्वेश्चन नंबर जो एट है आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अधिगम का संरचनात्मक विचार या सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में। पहला ऑप्शन है बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं, बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहते हैं, बच्चों की कोई भूमिका नहीं होती, बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों पर निर्भर रहते हैं।
इसका आंसर आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। अधिगम का संरचनात्मक विचार या सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। यानी क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका ए नंबर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है प्रयासों से कोई फर्क नहीं पड़ता, असफलता अनियंत्रित है, योग्यता सुधार्य है, और आपका लास्ट ऑप्शन है योग्यता अटल है। इसका आंसर आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, योग्यता क्या है, सुधार्य है। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है? पहला ऑप्शन है बारंबार परीक्षाएं, अन्वेषण और संवाद, तीसरा ऑप्शन है प्रतिस्पर्धा आधारित प्रतिस्पर्धाएं, और आपका लास्ट ऑप्शन है पाठ्य पुस्तक केंद्रीय शिक्षा शास्त्र। इसका आंसर आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, अन्वेषण और संवाद। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, बच्चों को सिखाने में बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब अधिगम सामाजिक संदर्भ में हो, विषय वस्तु को बहुरूप बहुरूपों में प्रस्तुत किया गया हो, सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए, वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हो। आपका इसका आंसर क्या होगा, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए, यानी कि इसका क्या होगा option number C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? पहला ऑप्शन है संतुलित उत्तेजना, कोई भय नहीं, कोई उत्तेजना नहीं, कोई भय नहीं, उच्च उत्तेजना उच्च भय, निम्न उत्तेजना उच्च भय। इसका आंसर आपका क्या होगा, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, संतुलित उत्तेजना और कोई भय नहीं। अधिगम की क्या होती है, सर्वोत्तम अवस्था कौन सी होती है, संतुलित योजना और कोई भय नहीं। तेरह नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, option number A correct answer होगा आपका। क्वेश्चन नंबर चौदह है हम लोग का, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरूपित किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है आनुवंशिकता पर ना पर्यावरण पर, आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर, केवल आनुवंशिकता पर और केवल पर्यावरण पर। इसका आंसर आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर क्या होता है, प्रतिरूपित किया जा सकता है। यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन आपका क्या होगा, उसका आंसर आपका बी करेक्ट हो जाएगा, आनुवंशिकता और एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक्य क्या दर्शाता है? पहला ऑप्शन है आत्मकेंद्रिता, मनोवैज्ञानिक विकार, तीसरा है संज्ञानात्मक अपरिपक्वता और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है, स्वनियमन। इसका आंसर क्या होगा आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, स्वनियमन।
यानी क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका है, उसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, स्वनियमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए। मूल्यांकन पद्धतियों का क्या लक्ष्य होना चाहिए? आपका क्वेश्चन है कि मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य क्या होना चाहिए। पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों की जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना, पुरस्कार वितरण हेतु उच्च अंक प्राप्त करने वाले अभी विद्यार्थियों की पहचान करना, विद्यार्थियों को नामांकित करना, योग्यता आधारित समूहों में विद्यार्थियों को विभाजित करना। इसका आंसर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य क्या होना चाहिए? विद्यार्थियों की जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर क्या होगा आपका? ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की योजना क्या दर्शा रहा है? छात्रों में प्रत्याहार, निकास प्रवृत्तियाँ पैदा करेगी, अधिगम की प्रक्रिया में अर्थहीन होगी, बच्चों को अधिगम के लिए अन-, अनुत्प्रेरित, निष्प्रेरित करेगी, अधिगम के लिए पार आधारभूत संरचना का काम करेगी। इसका आंसर क्या होगा आपका? डी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अधिगम के लिए पार आधारभूत संरचनाओं को काम करेगी। यानी क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका है, उसका आंसर क्या होगा? Option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। पिता का यह कथन लैंगिक भेदभाव को कम करता है, लैंगिक समानता को बढ़ावा देता है, लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है, लैंगिक रूढ़िवादिता को चुनौती देता है। इसका आंसर क्या होगा आपका? सी नंबर करेक्ट हो जाएगा आंसर, लैंगिक रूढ़िवादिताओं को दर्शाता है। यानी क्वेश्चन नंबर जो अठारह, उसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक प्रगतिशील कक्षा में एक प्रगतिशील कक्षा में ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। विद्यार्थियों को उनके अकादमिक अंकों के आधार पर नामांकित करना चाहिए। अध्यापक को अटल पाठ्यक्रम का पालन करना चाहिए। विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा पर बल देना चाहिए। इसका आंसर आपका क्या होगा? ए नंबर करेक्ट होगा। एक प्रगतिशील कक्षा में ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। क्वेश्चन नंबर आपका नाइनटीन है, उसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के डैश चरण को दर्शाता है। पहला ऑप्शन है उत्तर प्रथागत, दूसरा है अमूर्त संक्रियात्मक, तीसरा है प्रथा पूर्व और लास्ट ऑप्शन क्या है? प्रथागत। इसका आंसर आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, प्रथागत। क्या होगा बीस का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, प्रथागत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? समकक्षी समाजीकरण के प्राथमिक कारण है और परिवार समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है। परिवार एवं जनसंचार दोनों समाजीकरण के द्वितीय कारक हैं। विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है और परिवार समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है। और आपका लास्ट ऑप्शन है विद्यालय समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है और समकक्षी समाजीकरण के द्वितीय कारक है। इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है और परिवार समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है। बच्चों के समाजीकरण में क्या होता है? परिवार क्या होता है? प्रथम कारक होता है और आपका विद्यालय क्या हो जाएगा? द्वितीय कारक होता है, ताकि बच्चे का समाजीकरण अच्छे से हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है किस चीज़ पे? पहला ऑप्शन है बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं, बुद्धिमत्ता में कोई व्यक्तिगत विभिन्नताएं नहीं होती है, बुद्धिलब्धि केवल वस्तुनिष्ठ परीक्षणों द्वारा ही मापी जा सकती है, एक आयाम में बुद्धिमत्ता अन्य सभी आयामों में बुद्धिमत्ता निर्धारित करती है। इसका आंसर क्या होगा आपका? ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं। यानी क्वेश्चन नंबर जो बाईस है आपको आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, इसका आंसर क्या होगा? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? क्वेश्चन है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? पहला ऑप्शन है परिकल्पित निगमनात्मक सोच, संरक्षण और पदार्थों को क्रमबद्ध करने की क्षमता, अमूर्त सोच का विकास, विचार या सोच में केंद्रीकरण। इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, विचार या सोच में केंद्रीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है विकास केवल बाल्यावस्था के दौरान ही होता है, विकास बहुआयामी है, विकास की दर सभी संस्कृतियों में सभी के लिए समान होती है, विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से ही होता है। तो आपका क्या होगा, इसका कौन सा कथन सही है? आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, विकास क्या है? बहुआयामी होता है। यानी क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? Option number B correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। जो वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य सिद्धांत है वो किस चीज़ पर महत्व देता है? पहला ऑप्शन है अभिप्रेरणा, दूसरा है संतुलीकरण, तीसरा है सांस्कृतिक उपकरणों और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? गुणारोपण। इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सांस्कृतिक उपकरण पर क्या होता है? ले ले वाइगोत्स्की का सामाजिक सिद्धांत क्या करता है? महत्व देता है। यानी जो क्वेश्चन नंबर पच्चीस है आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को डैश के रूप में वर्णित करते हैं। पहला ऑप्शन है विकास का समीपस्थ क्षेत्र, दूसरा है स्कीमा मनोबंध, तीसरा है मनोवैज्ञानिक उपकरणों और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? उद्दीपक अनुक्रिया संबंध।
आपका इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। स्कीमा पे क्या होता है? बच्चों का मतलब प्रभाव पड़ता है और चीज़ों को अच्छे से सोच पाता है। यानी कि जो जीन प्याजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत है वह कौन से संरचनाओं पर विचार करता है या वर्णित करता है आपका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा स्कीमा या मनोबंध। यानी क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपका आंसर क्या होगा आपका? Option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर देना चाहिए। पहला ऑप्शन है सामाजिक पहचान के आधार पर छात्रों के अलगाव, हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना, प्रदर्शन अभिमुखी लक्ष्य, अभिवेदी समरूपी निर्देशों। इसका आंसर इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। एक समावेशी कक्षा में हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांग दिव्यांगता है, छात्र जिसका अशक्त शरीर है, मंदित छात्र, और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? विकलांग छात्र। इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, जन्म से किशोरावस्था तक बच्चे में विकास किस क्रम में होता है? पहला ऑप्शन है मूर्त, अमूर्त, सांवेदिक, अमूर्त, मूर्त, सांवेदिक। लास्ट ऑप्शन क्या है आपका? तीसरा ऑप्शन है सांवेदिक, मूर्त, अमूर्त, और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? अमूर्त, सांवेदिक और मूर्त। इसका आंसर क्या होगा आपका? Option number C correct answer होगा। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास का क्रम क्या होता है? सांवेदिक होता है, फिर मूर्त होता है, उसके बाद क्या होता है? अमूर्त होता है। यानी कि पहले होता है प्री ऑपरेशनल, फिर होता है आपका कॉन्क्रीट, उसके बाद लास्ट में क्या होता है आपका? अब्स्ट्रैक्ट होता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? सी नंबर करेक्ट आंसर होगा। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों का विकास का क्रम क्या होता है? सांवेदिक, मूर्त और अमूर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लास्ट क्वेश्चन है, एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? योग्यता आधारित समूह बनाने का मापदंड, अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण, अधिगम की प्रक्रिया में बाधा, और आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? अध्यापक के पक्ष पर असफलता। इसका आंसर क्या होगा आपका? बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण के रूप में देखा जाना चाहिए। यानी क्वेश्चन नंबर तीस है आपका, उसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजनाओं के लिए महत्वपूर्ण। तो ये था आपका आज का तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके जनवरी पेपर 2021 में आए हुए थे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। धन्यवाद।